कर दी शुरू। Hello student, welcome to SHREE ACADEMY. Hello guys, कैसे हो आप सभी? फटाफट से आ जाइए क्लास में। नमस्कार अमित, नमस्कार guys. Hello Mukul, good good morning Sonia, very good morning guys. Good morning Sonia, very good morning. Good morning Nisha, फटाफट से आ जाइए। आज जो हमारा है वो प्रीवियस ईयर ही है, जो आज की क्लास होगी प्रीवियस ईयर ही होगी। और आज इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट होगा, लेकिन प्रीवियस ईयर का ही होगा, बाईस का होगा। वैसे तो मैं बाईस का ऑलरेडी बना चुकी हूँ, लेकिन आज फिर से ले रही हूँ, आपको पता चल जाएगा कि प्रेजेंट के अंदर क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं। बाईस का है। और जो है गुड मॉर्निंग सुमन, एद्विक सुमन, और good morning Monika, good morning Shashi, very good morning guys. वैसे मुझे अच्छा लगा मोनिका, कल ठीक है कोई बात नहीं, नहीं हुआ आपका, लेकिन कोई बात नहीं, ये होता है, पढ़ने वालों के साथ ही होता है। लेकिन आज आप क्लास में हो, फिर से तैयार हो, तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे आपको देख के। हाँ बिल्कुल शशि, ये सारी चीज़ें करेंगे, क्योंकि देखो ग्रामर जो ना लगभग पूरी हो चुकी है, थोड़े बहुत टॉपिक रहते हैं, इसलिए मैंने ना बीच में प्रैक्टिस का कुछ डाल दिया है। जो इंग्लिश है वो भी कुछ ज़्यादा नहीं रहती है। टीचिंग एप्टीट्यूड लगभग लगभग पूरा हो चुका है, एक आध जो है और क्लास बनेगी जो मुझे इंपॉर्टेंट लगेगी Chandigarh PRT के हिसाब से। हाँ लेकिन उसमें एस्टेट की जो सीडीपी है वो चलती रहेगी अभी। अच्छा मुकुल आपका भी हुआ है, कॉन्ग्रेचुलेशन। हाँ मोनिका, अच्छा क्यों नहीं ल-, अच्छा कैसे लगेगा गाइस, जो, जो नेगेटिव चीज़ है वो नेगेटिव ही असर करेगी, वो पॉजिटिव कैसे कर सकती है। लेकिन ये है कि मुझे अच्छा इस बात से लगा कि आप क्लास में हो, दोबारा से जो है फिर से तैयार हो। मैं मानती हूँ कि बिल्कुल आदमी टूट जाता है, इसलिए मैं सबको कह रही हूँ नहीं हुआ।
अच्छा, आपका भी नहीं हुआ मुकुल, सॉरी, मैंने सुना कि हो गया। देखो गाइस, मैंने कल भी बोला था, कल की क्लास में भी, जिसका भी नहीं हुआ है, ये जो है ना ऐसे हथियार नहीं गिराने हैं। और मैं हमेशा से बोलती आई हूँ, आप लोग जो मुझसे बिल्कुल स्टार्टिंग से जुड़े हुए हैं, मैं उनसे तब से बोल रही हूँ कि कोई भी प्रिपरेशन एकदम से नहीं होती है, उसके लिए लगा रहना पड़ता है। और एग्ज़ाम तक अपने आप को ना मतलब कि झोंक दो, झोंक दो एग्ज़ाम में, तो तब जाके जो है ना एग्ज़ाम क्लियर होते हैं। क्योंकि हमें जो दिखाई देता ना, हमें लगता है कि हम पढ़ रहे हैं, ठीक ठाक है। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रही कि आपने जो है स्टडी नहीं की होगी, आपने जो है तैयारी नहीं की होगी। गाइस बहुत तैयारी की होगी आपने, लेकिन कई बार जो है ना किस्मत कहीं जगह साथ नहीं देती। लेकिन और जो है कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, लोग जो है दो दो साल लगे रहते हैं, लगे रहते हैं। तो हमें जो है ना अभी जो कमियां रह गई हमारी, हमें पता है, या जो है धीरे धीरे आप देखिए कि आपसे कहाँ कमी रह गई, तो जो कमी रह गई है उस कमी को पूरा कीजिए और अपने शेड्यूल को इतना टाइट कर लो पढ़ाई के लिए। यानी आगे अगर आपका जो है कहीं वो पिछला रह गया पेपर, पीजीटी में, टीजीटी में जो भी आपने दिए हैं उसमें रह गए हो, कोई बात नहीं, लेकिन अभी Chandigarh PRT हाथ में है, अभी इसकी जो है ना फॉर्म तक की डेट रहती है, तो यानी कि अभी आपके पास चांस है, ऐसा नहीं है। कई बार क्या होता है कि भगवान किसी को सीधा रास्ता दे देता, कभी थोड़ा घुमा के देता है, तो आपको शायद घुमा के दिया होगा। आप Chandigarh PRT में जाइए, उसके बाद कहीं और जा सकते हो। और अभी दुनिया ख़त्म नहीं हुई है, दुनिया ख़त्म नहीं हुई है, अभी टीजीटी पीजीटी सारा रहता है आपका, जो है डीएसएस भी पूरा रहता है टीजीटी का, और आपका Chandigarh PRT का टीजीटी और पीजीटी आजकल में आने वाली है गाइस। अपने जो है ना हथियार दोबारा से उठा लो, अपने आप को जो ना दोबारा से झोंक दो अपनी पढ़ाई के अंदर, क्योंकि जो है ना सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं है, सिर्फ मेहनत ही है, मेहनत ही आपको करनी पड़ेगी। ये जो है सोनिया Chandigarh PRT का जो है प्रीवियस ईयर है, Chandigarh PRT में जो प्रीवियस ईयर है उसका है ये। तीन पेपर लिए हैं मैंने, बाईस का, उन्नीस का और पंद्रह का। हाँ ये ठीक है, ने-, नेगेटिव मार्किंग ने बहुत बुरा हाल किया और ये हमेशा होता आया गाइस, जहाँ नेगेटिव मार्किंग होगी उसका नेगेटिव असर होगा, बिल्कुल होगा। Good morning interior, good morning Mukesh, very good morning guys. हाँ मोनिका, यही स्पिरिट होनी चाहिए कि आपकी जो है बिल्कुल बिल्कुल दोबारा से उठना पड़ेगा। हारने का तो मतलब ही नहीं है, हार तो हम सकते ही नहीं, कोई बात नहीं, जो हो गया सो हो गया, अब उसको जो है पीछे छोड़ के आगे बढ़ जाओ। और जो है सामने जो चीज़ है उसके लिए जी जान से जुट जाओ। अपनी सारे जो है शेड्यूल को इतना टाइट कर दो कि बस आपके लिए जो है ना ज़िंदगी, आपका वो जो एग्ज़ाम है ना सामने, ये Chandigarh PRT का है, बस यही है, जो कुछ है बस यही है। या आगे टीजीटी पीजीटी निकलने वाला है, ऐसा नहीं है कि दुनिया बिल्कुल ख़त्म नहीं हुई है, आगे अभी रहता है बहुत कुछ। तो गाइस ये है, और जो जिनके क्लियर हुए हैं अभी उनके लिए भी दुनिया बड़ी मुश्किल है, अभी दिल्ली दूर है उनके लिए भी, सब्जेक्टिव का अभी फाइट करनी रहती है उनको भी। तो जो जिनका यहाँ पे जैसे सोनिया है या और है, निधि का भी हो गया है, आ, उसका भी मैसेज आया था, आप सबने भी पढ़ा होगा, <laughs> वो लाइव क्लास को अटेंड नहीं कर पाई। लेकिन जो है गाइस सबके लिए है, ये इन्होंने आधी जर्नी तय कर ली है, वो अपनी पूरी जर्नी के लिए जो है अपनी कमर कस लो। और जिनके जो किसी वजह से भी रह गया है तो वो जो है अपनी जर्नी को दोबारा से स्टार्ट करो। देखो क्या होता है हमारे पास, हाँ सोनिया मैंने कहा ना दिल्ली बहुत दूर है, अभी दूर है, वाकई ही दूर है, क्योंकि अभी सब्जेक्टिव है, सब्जेक्टिव में इतनी जो है ना कहते हैं ना कट थ्रोट जो है फाइट चलेगी, बिल्कुल चलेगी। तो आप अपना बेस्ट से बेस्ट तैयार करो, जो आप कर सकते हो वो करो। और फिर इंटरव्यू रहता है, यानी जो वैसे इंटरव्यू का जो है इफेक्ट तो पड़ेगा, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं पड़ेगा जितना आपका सब्जेक्टिव का, क्योंकि ये मेरिट तो यही डिसाइड करेगा ना। तो जुट जाइए बिल्कुल। हाँ निधि क्लास में नहीं थी, लेकिन बाद में उसका मैसेज आया है, उसी video के नीचे है, वो सुबह उसने मैसेज किया है, आप भी पढ़ लेना। वो कह रही है कि कोई मुझे कॉन्ग्रेचुलेशन तो बोलो, क्योंकि उसके बाद देखो सुबह तो फिर बहुत काम हो जाता है और स्टूडेंट के फ़ोन भी आ रहे हैं, मतलब आज सुबह से ना, इसलिए तो मेरी क्लास लेट हो रही है आज। तो क्योंकि क्या है ना कि सब्जेक्टिव के बारे में कि कब बैच शुरू कर रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, तो सुबह से कॉल पे कॉल चल रही है ना, तो सर का कुछ काम बन रहा है ना मेरा कुछ काम बन रहा है, तो इसलिए हमने जो है ना अभी यूट्यूब को खोल के ही नहीं देखा। अभी थोड़ी देर पहले ही सर ने खोला, जब थंबनेल लगाना था या कुछ करना था, तब जाके पता चला कि निधि का चालीस मिनट पहले जो है मैसेज आया हुआ है। हाँ उसका हो गया है। चलो जी क्लास को शुरू कर लेते हैं। कल भी बहुत बात की थी। आपका भी फ्यूचर मोनिका ब्राइट है, दिल छोटा मत कीजिए, आपका भी फ्यूचर बहुत ब्राइट है। इनको जो है मेवात देखना, आपको चंडीगढ़ देखना है, <laughs> आपको हरियाणा की राजधानी में जाना है, तो आपका भी फ्यूचर ब्राइट है। किसी का जो है अंधकार में नहीं है, सबका फ्यूचर ब्राइट है। जो मेहनत करते हैं बस ठीक है, एक टाइम हमारी किस्मत थोड़ी सी दगा दे जाती है तो क्या हुआ कि हमारा फ्यूचर जो है अंधकार हो, में हो गया, नहीं, वो भी ब्राइट है, आपका भी फ्यूचर ब्राइट है, चिंता मत करो। चलो जी अब क्लास को शुरू कर लेते हैं। Good afternoon Sarita, very good afternoon. और ऐसे मायूस मत होइए मोनिका, सच में मुझे बहुत बुरा लग रहा है, लेकिन कर कुछ नहीं सकते ना आप कुछ कर सकते हो ना मैं कुछ कर सकती हूँ। दोबारा से जुड़ जाइए बस। चलो जी अब काम को शुरू कर लेते हैं। और हमारा जो है ये पेपर है, इसको देखिए शायद थोड़ा सा जो है ये धुंधला सा दिखाई दे रहा होगा, लेकिन जैसा भी है जो भी है, क्योंकि जो अवेलेबल हुआ मैंने वो ले लिया। अब आपको जो है ये पेपर को सोल्व करते हुए चलना, फटाफट से सोल्व करना है इसको, ठीक है। और इसमें जो है ना तीन है, इंग्लिश इंग्लिश करेंगे हम, क्योंकि ये क्लास इंग्लिश की होती है तो इसमें इंग्लिश ही करेंगे।
चलो जी, तो यहाँ पे है convert the following sentence to passive voice. इसमें जो आपको पैसिव वॉइस चेंज करना है, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, फटाफट से आप इसको चेंज करते हुए चलेंगे। तो ये कह रहा है कि कन्वर्ट द पैसिव वॉइस, इसमें पैसिव वॉइस को चेंज करना है, फटाफट से बताइए जितनी जल्दी हो सके। चलो जी, आप छोड़ो इस मुद्दे को और फटाफट से जो है क्लास को चेंज कर, ये जो क्वेश्चन है इसको सोल्व करो। आपका क्वेश्चन है he will never forget it, he will never forget it, ये सेंटेंस है, इसका पैसिव वॉइस बताइए क्या होगा, जितना जल्दी हो सके। वेरी गुड निशा, निशान का जो है ए आया है। देखो गाइस क्या है यहाँ पे, ये जो है ऑब्जेक्ट है, ये जो है आपका ऑब्जेक्ट है, ये जो है इट जो है ऑब्जेक्ट है, ही जो है सब्जेक्ट है। अब ये जो है मोडाल्स कह लीजिए, फ्यूचर कह लीजिए, जो भी इसको कहना चाहें, पैसिव वॉइस में क्या होता है, इंटरचेंज हो जाता है, सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट हो जाता है। तो जो है इस तरह से आप जो है सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट करेंगे तो इट आगे आ जाएगा, यहाँ पे विल है तो विल ही रह जाएगा। ये इसमें can use कर दिया, इसको काट दीजिए, इसमें should use कर दिया, इसमें मे यूज कर दिया, बच-, बचा क्या आपके पास, तो एक ही आंसर आपके पास, ए जो है इसका आंसर होगा। ट्वेल्व पे आ जाइए, to cast pearls before a swine, ये एक ईडियम है। देखो इससे जो है ना, ये जो आप तीन सालों के पेपर करोगे उसे आपको ये आइडिया आ जाएगा कि पेपर का जो है स्टैंडर्ड क्या है, क्या क्या चीजें पूछी जा रही है, किस तरह से चेंज हो रहा है। ये जो है ना बाईस का पेपर है, रिसेंटली जो हुआ है ये बाईस का पेपर है, इसे आगे जो है उन्नीस का है, पंद्रह का है। तो आप ये देखोगे कि चेंज कहाँ से कहाँ तक आ रहा है, कैसे चेंज हो रहा है, ठीक है। तो चलिए जी, अब तो नेक्स्ट है to cast pearls before a swine. तो ये जो है ट्वेल्व क्वेश्चन को लेना है, बताइए ये जो है ईडियम है, ईडियम का यूज करना है यहाँ पे, तो बताना है to spend recklessly, to spend a lot of money on the unkeep upkeep of domestic hogs, to waste money over trifles, to over a person, to offer a person a thing which can not appreciate. तो फटाफट से बताएंगे आप यहाँ पे क्या यूज करेंगे, to cast pearls before a swine. तो ये जो है आपके सामने ईडियम है, इस ईडियम में जो है कौन सा जो है इसका आंसर बनेगा। तो गाइस फटाफट से आ जाइए, ट्वेल्व का आंसर देना आपको, क्लियर नहीं है। देखो ये जो ना पिक्चर ही ऐसी है, इसका कुछ नहीं कर सकते, शायद जो है बिल्कुल क्लियर नहीं दिखाई दे रहा होगा, लेकिन इसको मैनेज करो गाइस, क्योंकि जो है ना नेक्स्ट
क्वालिटी इंक्रीज करो, नहीं दिख रहा।
जैसा है वैसा ही है, अब इसका मैं कुछ नहीं कर सकती। लेकिन ना नेक्स्ट जो
अपनी वीडियो की क्वालिटी इंक्रीज कर लो।
और हो सकता है आप ऐसा कर लो कि अपनी वीडियो की क्वालिटी को इंक्रीज कर लीजिए तो और थोड़ी सी क्लैरिटी आ जाएगी, ठीक है। अब इसको ले लेते हैं to cast pearls before a swine, ये जो है कि ईडियम है। तो इस ईडियम देखो इनका क्या होता है ईडियम का, ये जो है ना अगर लर्निंग के पोर्शन में कहें सबसे ईजी होती है ये, ये जो है सबसे ईजी होती है, लेकिन इनके साथ समस्या ये है कि आपकी पढ़ी हुई होनी चाहिए, इनका अंदाजा नहीं लगता। तो आप जो है रीड करो इन चीज़ों को, एक दो रीडिंग ले लिया करो जब भी आपके पास कोई भी कैसी भी बुक हो, क्योंकि ये अनलिमिटेड चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे जो इसका आंसर है वो है to waste money over trifles, यानी कि ट्रीफिल्स क्या होता है, तुच्छ, छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर जो है, अ, मतलब कि तुच्छ चीज़ों के ऊपर जो है पैसे को वेस्ट करना, तो ये इसका मीनिंग होता है।
नेक्स्ट है अब we should give a wide berth to a bad characters. तो यहाँ पे जो है एक फिर से एक ईडियम का यूज किया गया है, आपको ये ईडियम बतानी है, गिव अ वाइड बर्थ। तो यहाँ पे जो है क्या यूज करेंगे? चलो जी नेक्स्ट बताइए 13, गिव अ वाइड बर्थ, तो इसका मीनिंग क्या है? Keep away from, publicly condemned, give publicity to, not sympathise with. तो इसका जो है आंसर क्या रहेगा? तो गाइज इसका आंसर है टू कीप अवे, यानी कि किसी चीज़ से दूरी बना लेना, यानी कि जो है डिस्टेंस बना लेना, ये इसका मीनिंग है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट पे आ जाइए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन को ले लेते हैं। इसका मीनिंग है a sentence has been given in direct speech, ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट का है, तो यानी कि नरेशन है, ये नरेशन को चेंज करना आपने। तो बताएँगे आप, Mohan said to his friend let me go home now. तो इसका जो आंसर बताना आपको 14 का जो है आंसर बताना है, he said to his friend let me go home now. तो बताइए फटाफट से जो है, Mohan said to his friend let me go home now. तो फटाफट से बताएँगे कि 14 का जो है क्या आंसर रहेगा। चलिए जी फटाफट से बताएँगे कि 14 का जो है आंसर क्या रहेगा। देखो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें, इस 14 के अंदर क्या है, जैसे Mohan said to his friend let me go home now, जो लेट से सेंटेंस बनते हैं वो इंपेरेटिव का पार्ट ही होता है। इस इंपेरेटिव के पार्ट के अंदर क्या होती है, लेट वाले सेंटेंस में तीन चीजें होती हैं, एक सजेशन होता है और जो है प्रपोजल होता है, परमिशन होती है। प्रपोजल है और जो है परमिशन है, ये जो है तीन चीजें होती हैं। तो प्रपोजल और परमिशन तो एक ही चीज है, परमिशन जो है एक अलग से है। तो अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि हमारे सेंटेंस में क्या है। देखो गाइस दोनों के अलग-अलग तरीके हैं। अगर ये परमिशन है लेट वाला तो ये जो रिक्वेस्टेड वगैरह में भी चेंज हो सकता है, आस्क्ड में भी चेंज हो सकता है। अगर ये लेट वाला सेंटेंस जो है सजेशन का या प्रपोजल का है तो सजेस्टेड वगैरह में चेंज होता है। तो अगर हम ये कहें Mohan requested his friend to, uh, let him go home then, ये सेंटेंस है। तो यहाँ पे देखो ये क्या होता है, यानी अगर हम जो है इसमें कहीं पे सजेशन वजेशन नहीं है, यानी कि सजेशन का पोर्शन छोड़ के हम यहाँ पे मोहन टोल्ड his friend ये सीधा सीधा लिया है, तो ना तो कोई सजेशन शो हो रहा है ना कोई परमिशन शो हो रही है, तो इसका जो है डी तो वैसे ही खत्म हो जाएगा। अब यह तीन देखते हैं, तीन में रिक्वेस्टेड है। अब यहाँ पे जो है ये टू गो होम लिखा हुआ है, टू गो होम जो है सिंपल इंपेरेटिव में होता है। सिंपल इंपेरेटिव कैसे होता है, जैसे हम यूँ कहें कि भाई जैसे यूँ कहें गो देयर, हम ये सेंटेंस ले गो देयर, तो हम इसको चेंज करते हुए क्या करेंगे, टू गो देयर, यानी इस तरह से हम इंपेरेटिव को चेंज करते हैं। लेकिन यहाँ पे जो है ये इंपेरेटिव जो है लेट से बना हुआ है, यानी लेट का पोर्शन है ये, तो फिर हमारा सी भी जो है खत्म हो गया। इसके बाद हम दो में से एक लेते हैं, तो दो में से एक लेंगे तो यहाँ पे जो है गाइस जैसे मोहन रिक्वेस्टेड हिज फ्रेंड, यानी कि let, let me go home का मतलब क्या है, लेट मी गो होम का ये कह रहा है कि मुझे अब मतलब जाने दो, एक किस्म से ये है परमिशन ले रहा है। तो अगर आप जो है लेट वाला सेंटेंस भी है, लेट वाला भी सेंटेंस है और इसको आप जो है चेंज कर रहे हो, तो इंपेरेटिव का बेसिक रूल क्या होता है कि टू लगता है, लेट से पहले जो है टू लगाते हैं हम, लेकिन यहाँ पे जो है टू लगाया नहीं हुआ है तो ये भी एरर में है। यहाँ पे जो है जैसे सेंस तो है might be allowed to go home then, लेकिन यहाँ पे जो है सब्जेक्ट नहीं दे रखा। ये दा क्या होता है, दा माइट बी, या तो यहाँ पे ही माइट बी होता क्योंकि हमारा जो फ्रेंड है तो फ्रेंड के अकॉर्डिंग जो Mohan said to his friend let me go, तो यहाँ पे मोहन के अकॉर्डिंग हम लेते तो यहाँ पे ही होता, तो ये सेंटेंस ऐसे भी हो सकता था that he might be allowed to go home then. यानी ये तो या तो देखो ये टाइपिंग की मिस्टेक है, मतलब कि कई बार एरर हो जाती है जब पेपर बनाते हुए, तो इन दोनों में से एक आंसर बनेगा। लेकिन आप क्योंकि दोनों में छोटी-छोटी एरर डाल दी है ना, तो यहाँ पे टू लगाया है, पूरे रूल को फॉलो नहीं किया है, यहाँ पे जो है ही नहीं लगाया है, हो सकता है ये ही लगाना चाहते हो, दा लगाया हो, तो डेफिनेटली जब ये क्वेश्चन पेपर हुआ होगा, ये पेपर हुआ होगा, तो इसके ऊपर ऑब्जेक्शन जरूर लगा होगा, सबको ग्रेस मार्क्स मिला होगा, क्योंकि चारों में से कोई सा भी आंसर नहीं बन रहा फिलहाल इस सिचुएशन में, लेकिन इन दोनों में से कोई एक बन सकता है। कैसे बनेगा, या तो लेट से पहले टू लगा दो तब बन जाएगा, या जो है द की जगह ही लगा दो तब भी सेंटेंस का आंसर बन जाएगा। तो आई थिंक मेरी बात समझ गए होंगे। फिलहाल इसका आंसर कोई सा भी नहीं है क्योंकि दोनों में एरर बन रही है। अब आपका जो है फिफ्टींथ है, फिफ्टीन की बात कर लेते हैं, तो ये कह रहा है arrange the parts of the sentence given below which are labelled, यानी कि ये सेंटेंस अरेंजमेंट है। ये देखो मैंने ना टीजीटी, हमारे टीजीटी में ना खूब भर भर के आई थी ये जो अरेंजमेंट है। आप खुद देखिए टीजीटी का पेपर हो पीजीटी का पेपर हो, उसमें क्यों नहीं आएगी जब आपसे जो है एक Chandigarh PRT यानी पीआरटी का पेपर है, अगर तीनों लेवल पे बात करें तो पीआरटी जो है मतलब कि सबसे लेवल पे जो है फर्स्ट थर्ड लेवल होता है किस्म, थर्ड लेवल नहीं सॉरी, मतलब कि बिल्कुल नीचे का लेवल माना जाता है क्योंकि आप सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़े, तो पीजीटी हाईएस्ट लेवल है तो ये लोएस्ट लेवल है एक किस्म से। तो अगर इसमें ही अरेंजमेंट पूछ ली गई है तो टीजीटी में और पीजीटी में क्यों ना पूछें। और इसके अंदर जो है हैवी, जब यहाँ पे जो है एक पूछी है तो वहाँ पे थोड़ा सा लेवल जो है क्या रहेगा, हल्का की बजाय जो है टफ, टफ होता चलेगा। तो आप इस बात को समझिए कि ये जो है ये रेंज जो है इस तरह, इस तरह का जो है ट्रेंड जो ना बढ़ गया इस तरह के क्वेश्चन का। तो आप फटाफट से इसको सोल्व करेंगे। The hourglass is two triangles in size which are equal made of. तो ये जो है इसमें आपको बताना है कि इसका सेंटेंस जो है क्या होगा। 15 का जो आंसर फटाफट से दे दीजिए। अगर आपको जो है पहले वाले क्वेश्चन में जैसे 14 जो क्वेश्चन था उसमें कोई भी डाउट बन रहा है तो आप पूछ सकते हो मुझसे। फटाफट से अब जो है आंसर देंगे नेक्स्ट क्वेश्चन का।
नहीं, क्लास नहीं रुक रही मुकेश, अपना नेट चेक कर लीजिए। मेरी तरफ से बिल्कुल क्लास ओके है, सब सही चल रहा है। मेरे सामने सिस्टम चलता है, मैं उसको देख लेती हूँ। अगर किसी तरह की क्लास में दिक्कत आती है तो मुझे भी पता चल जाता है। तो गाइस आप जो है ना एक बार अपना नेट चेक कर लो। अब देखो इसको देखते हैं, इसमें क्या है। फिफ्टींथ का जो है सोल्व करते हैं, इसके अंदर क्या है। देखो ये कह रहा है कि the hour glass is, the hour glass is, हमें यहाँ से ये तो आपको जो है एक इंडिपेंडेंट सेंटेंस है। अब इसके आगे जो है आपको सेंटेंस चेंज करना है। वेरी गुड, सोनिया ने पूरा चेंज कर दिया है, लेकिन ऑप्शन गलत बता रही है। तो यहाँ जो है ये कह रहा है द आवर ग्लास इज, यह कह रहा है कि मेड ऑफ, यानी एस से आपका सेंटेंस शुरू होगा, एस से दो सेंटेंस शुरू हो रहे हैं। अब हमें ये देखना है कि किससे है, यानी दूसरा जो है पी है दोनों में। तो the hour glass is made of two triangles, तो यहाँ पे two triangles which are equal, तो यानी आपका क्यू वाला जो सेंटेंस आगे आएगा, तो सी जो है इसका आंसर बनेगा गाइस, ना कि बी बनेगा। थोड़ा सा ध्यान से देखिए, इसमें आर और क्यू में और क्यू और आर की जो पोजीशन है वो चेंज हुई है, तो इसका जो है फिफ्टीन का जो आंसर है वो सी बनेगा, क्योंकि आप देखो the hour glass is made of, जो आवर ग्लास होते हैं, आवर ग्लास आपने देखा होगा ना, वो जो है जैसे उसमें इस तरह का होता है, जैसे वो कुछ टपकता हुआ दिखाई दे रहा है, जैसे रेत वगैरह सा निकलता रहता है, उसकी वो आवर ग्लास होता है। तो ये कह रहा है कि hour glass is two triangle is made of, तो यहाँ पे जो है मेड ऑफ ये जो है एस से शुरू हो जाएगा सेंटेंस। उसके बाद ये कह रहा है किससे बना होता है, टू ट्रायंगल से, तो यहाँ पे एस पी एस पी तो दोनों ठीक है, लेकिन जो है इसके बाद क्या है विच आर इक्वल, तो यहाँ पे जो है देखो टू ट्रायंगल्स इन साइज नहीं है, टू ट्रायंगल इन साइज नहीं है, which are equal in size. ये कह रहा है कि जो दो आवर ग्लास होते हैं वो जो है टू ट्रायंगल से बने होते हैं और दोनों ही साइज में जो है इक्वल होते हैं। तो इसका जो आंसर है वो सी बनेगा, ना कि बी बनेगा। तो I think clear होगा। और जो है सरिता आपको जो है क्लियर नहीं दिख रहा तो अपने देखो मेरे पास जो सबको दिख रहा है वैसा ही होगा। अब क्योंकि इसकी जो है इस पेपर की क्वालिटी ही ऐसी है। अब ये कुछ क्वेश्चन है, फिर उसके बाद नेक्स्ट जो है वो साफ सुथरा आ जाएगा, अगर इधर से ही कोई दिक्कत हो रही है तो। आर के बाद क्यों नहीं आएगा, देखो ये जो है एक मिनट, एक मिनट, चलो देखते हैं, या तो मैंने गलत लिख दिया होगा। फिर ये, ये कह रहा है कि टू ट्रायंगल्स, फिर ये जो है एस है मेड ऑफ, उसके बाद जो है मेड ऑफ के बाद जो है पी है, ठीक है, और उसके बाद जो है विच आर इक्वल, सॉरी ये जो है ठीक है बी ही आंसर है, आर आगे आएगा, क्यू जो है पीछे चला जाएगा, ठीक है जी। ये इसके ना समझने में गलती हो गई कि मैंने सोचा कि ये जो है क्यू है इस तरह से, चलो कोई नहीं, आगे ले लीजिए। आगे, आगे है choose the word which is nearest in meaning to the underline part in the sentence given below. तो यहाँ पे आपका जो है सिक्सटीन, सिक्सटीन के अंदर आपको बताना है कि जो है मतलब कि ये नियरेस्ट मीनिंग बताना है, सिनोनियम बताना है, सिनोनियम बताना है इसके अंदर। A great statesman is actuated by love of his country, तो एक्वेटेड, एक्वेटेड लिखा हुआ है by love of his country. तो यहाँ पे जो है ग्रेट स्टेजमैन, स्टेजमैन क्या होता है, जो नेता लगा लीजिए कोई तो उसको बोलते हैं, कोई लीडर लगा लीजिए उसको बोलते हैं। तो ये जो है इसका आपको ये वर्ड जो अंडरलाइन किया हुआ है, एक्वेटेड लिखा हुआ है जो, इसका जो है सिनोनियम बताना आपको, नियरेस्ट मीनिंग बताना है। तो फटाफट से बताएंगे इसका क्या आंसर है। कंपेल्ड है, इंड्यूस्ड है, इम्पेल्ड है और परसुएडेड है। तो आपको बताना है कि इसका जो है आंसर क्या रहेगा। क्वेश्चन नंबर जरूर लिख दीजिए, क्लियर हो जाएगा गाइस। इसका जो है क्वेश्चन नंबर जरूर लिख देना। तो यहाँ जो है, चलो जी, तो यहाँ जो है देखो इसका मीनिंग क्या होता है, कंपेल्ड का मीनिंग होता है मजबूर करना, इम्पेल्ड का मीनिंग भी कहीं ना कहीं कंपेल्ड जैसा ही होता है, और परसुएड का मीनिंग जो होता है वो मनाना होता है, जैसे कोई नाराज हो जाए उसको परसुएड करना। तो यहाँ पे ऐसा कुछ मीनिंग नहीं कि मनाना या मजबूर करना। ये कह रहा है कि जो ग्रेट स्टेट्समैन होते हैं, यानी कि जो पॉलिटिशियन होते हैं, महान होते हैं, जो महान पॉलिटिशियन होते हैं या जो कोई भी प्रवक्ता होता, कुछ भी लगा लीजिए, स्टेट्समैन का मीनिंग वैसे पॉलिटिशियन है यहाँ पे। तो जो महान पॉलिटिशियन होते हैं उनके अंदर जो है अपने देश के लिए प्यार जो है ना, जिसको कहते हैं कूट कूट के भरा होता है, तो ये मीनिंग होता है यहाँ पे। तो यहाँ जो है ये इंड्यूस आएगा, इंड्यूस का मतलब होता है कोई चीज़ जो अंदर से ही होती है, पैदाइशी जिसको कहते हैं। तो आपको जो है जैसे, अ, मतलब कि ये कहें कि कंट्री के लिए प्यार व्यार जो है वो कोई बाहर से चीज़ नहीं आती, वो हमारे अंदर ही होती है। आप किसी के सिखाने से दस परसेंट आपका प्यार जो है अपने देश के लिए बढ़ सकता है, चीज़ें जो आपके अंदर दस पंद्रह परसेंट बढ़ सकती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं तो अंदर होना चाहिए। इंड्यूस का मतलब होता है कोई नेचुरल तरीके से जो आपके अंदर चीज़ होती है, तो इसका अंदर, अ, जो आंसर है वो बी रहेगा। आगे है fill in the blanks in the following sentence with the most appropriate word. तो यहाँ पे आपको जो है एक मोस्ट अप्रोप्रिएट वर्ड का यूज करना है। Several of our players were injured so our losing the match was almost. तो ये कह रहा है कि हमारे जो ना बहुत सारे जो प्लेयर हैं वो इंजर्ड हो गए हैं, इसलिए जो मैच के हारने का जो है वो परसेंटेज क्या हो गया, मतलब ऑलमोस्ट हम हारेंगे जीतेंगे क्या है वो, वो बताना आपको। तो नेसेसरी है, इंडिस्पेंसेबल है, इनएविटेबल है, इनएक्सक्यूजेबल है। तो बताइए फटाफट से सेवनटीन का आपको जो है आंसर देना है।
सेवनटीन का आप लोगों को आंसर देना है, जल्दी से बताओ सेवनटीन का। चलिए गाइस सभी पार्टिसिपेट किया करो। तो यहाँ पे क्या है, देखो ये कह रहा है कि several of our players were injured, ये कह रहा है कि हमारे बहुत सारे जो प्लेयर हैं वो इंजर्ड हो गए हैं। अब यहाँ पे आप खुद ही समझिए, अगर किसी टीम के बहुत सारे प्लेयर जो है इंजर्ड हों, घायल हो जाएं, तो वो जो है मैच के जीतने का चांसेस बढ़ जाते हैं कि हारने के बढ़ जाते हैं। तो ये कह रहा है कि so our losing the match, तो वैसे खुद ही बोल रहा है लूजिंग the match यानी मैच हारने के वो जो ऑलमोस्ट क्या हो गया, तो एक किस्म से पक्का ही हो गया है, ये कहना चाहता है। तो यहाँ पे जो है नेसेसरी है, इंडिस्पेंसेबल है, इनएविटेबल है, इन इनएक्सक्यूजेबल है। तो यहाँ पे जो है नेसेसरी क्या होता है, जरूरी। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि भाई हार जाएं, लेकिन यहाँ पे ये है कि पक्का सा हो जाते हैं, किसी चीज़ का जो है ना पक्का सा हो जाता है। तो यहाँ पे इनएविटेबल क्या होती है, जो चीज़ जो है एविटेबल मतलब कि जो है अनिवार्य ना हो, इनएविटेबल जिसे टाला ना जा सके, जो बिल्कुल पक्की हो जाए। तो यहाँ जो है इसका ये है कि भाई हाँ ये चांसेस जो है वो हारने के ज़्यादा हो गए हैं, इसको बोलते हैं। आगे है प्रीमेबल है, प्रीमेबल है तो यहाँ जो है आपको राइट ऑप्शन बताना है, जो इस वर्ड से दोनों एक दूसरे से जैसे सिमिलरिटी है वैसे ही इनके अंदर जो है सिमिलरिटी होनी चाहिए। जैसे प्रोलॉग और नॉवल के बीच में वही सिमिलरिटी होनी चाहिए जो ऊपर वाले दोनों वर्ड के अंदर है। तो ये आपको जो है बताना है कि इन दोनों में जो है क्या सिमिलरिटी है, बताइए फटाफट से। ऐड कहाँ से आ गई थी, चलो जी फटाफट से बताएंगे। एटीन क्वेश्चन पे आ जाइए, जल्दी से बोलो गाइस। एटीन का जो है आंसर किसी का नहीं आ रहा। जैसे प्रीमेबल क्या होता है, प्रस्तावना जिसको कहते हैं। जैसे आपके संविधान के अंदर भी जो ना प्रस्तावना, प्रस्तावना कब होती है, कोई चीज आगे रखी जाती है, पहले रखी जाती है। तो यहाँ पे जो है हमारा है मोमेंट है, सिंपैथी है, इंडेक्स है, बुक है, तो वो जो ना उसी चीज़ का पार्ट होता है। तो वो जो है उसी चीज़ का तो पार्ट होता है। जैसे इंडेक्स है, इंडेक्स में ठीक है कि वो चीज़ें रखी जाती हैं बुक का जो है, जैसे आप लोगों ने आंसर भी दिया है कि इंडेक्स का जो है बुक होगा, क्योंकि यहाँ पे जो है वो एक पार्ट होता है। देखो प्रस्तावना क्या होती है, प्रस्तावना या जो है आगे जो चीज़ें रखी जाती है, जैसे आपका संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसकी प्रस्तावना लिखी जाती है, उसको प्रीमेबल बोलते हैं, यानी एक किस्म से उसका छोटा ही पार्ट है वो। तो ये जो है प्रोलोग, नोवेल का जो है ये पार्ट होता प्रोलोग, तो इसका आंसर जो है ए रहेगा, ए आएगा इसका आंसर, क्योंकि नोवेल का जो है प्रोलोग, प्रोलोग क्या होता है, जो उससे पहले की उसके नोवेल के बारे में बताई जाती है। प्रीमेबल में भी जो संविधान होता है उसके बारे में चीज़ें बताई जाती हैं, तो इसका जो आंसर है वो ए रहेगा। आगे है आपको जो है identify the wrongly spelled word, आपको जो है रॉन्ग जो वर्ड है इसमें स्पेलिंग वाइज वो बताना है। तो अकोमोडेशन है, ओमनीप्रेजेंट है, ट्राइनिकल है और जो है कंटेम्पोरेनियस है। तो आपको ये बताना है कि इसके अंदर कहाँ जो है स्पेलिंग में एरर है। Good evening Manisha, very good evening guys. तो आप बताइए फटाफट से कहाँ पे आपको लग रहा है कि इसमें जो है मिस्टेक है, एरर बतानी है, स्पेलिंग की इसमें एरर बतानी है, जल्दी से बताओ। चलिए मैं बताती हूँ, क्योंकि आप टाइम पता नहीं क्यों लगा रहे हो। जैसे अकोमोडेशन है, अकोमोडेशन क्या होता है, जैसे स्थान भी लगा देते हैं, अकोमोडेट करना किसी चीज़ को, कोई चीज़ रहना। ओमनी प्रेजेंट क्या होता है, तो इसमें भी डबल एम ही आता है, स्पेलिंग बिल्कुल राइट है। ओमनी प्रेजेंट है, ओमनी प्रेजेंट गॉड के लिए यूज करते हैं, सर्वव्यापी जिसको बोला जाता है। आपका ट्राइनिकल क्या होता है, ट्राइनिकल में भी डबल एन ही आता है, वो अत्याचारी जिसको कहते हैं। इसका जो आंसर है कंटेम्पोरेनियस जो वर्ड है, इसके अंदर जो यहाँ पे ए लिखा हुआ है ना, इसकी जगह ई आएगा, और ये कंटेम्प्रेरी से ही रिलेटेड वर्ड है। तो ये जो है कंटेम्पोरेनियस लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आर ई होता है, ना कि आर ए होता है। तो बहुत माइनर स्पेलिंग को उठाया हुआ है इसके अंदर, बाकी सब की ठीक है। तो डी जो है इसका जो है गलत स्पेलिंग बतानी थी आपको, रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड बताना था। ट्वेंटी पे आ जाइए, identified the part mark A B C D, तो कॉमन एरर का क्वेश्चन आ गया ये, इसमें एरर बतानी है आपको कि एरर जो है कहाँ पे है। तो बताइए एरर जो है कहाँ पे है। Ravi agreed with all my conditions, तो इसके अंदर जो है क्या एरर है वो बतानी है आपको। मनीषा आप पूछ रहे हो कि कौन से टॉपिक हो रहा है, तो ये जो है Chandigarh PRT का बाईस वाला, उन्नीस वाला और पंद्रह वाला जो है प्रैक्टिस है, प्रैक्टिस सेट है किस्म से, मतलब प्रैक्टिस सेट क्या प्रीवियस ईयर है। तो आपको जो है उसकी मैं एक प्रैक्टिस करवा रही हूँ इंग्लिश की, इंग्लिश इंग्लिश के पोर्शन की। तो बिल्कुल ठीक है, आप लोगों ने आंसर दे दिया है, वेरी गुड गाइस, सभी जो है पार्टिसिपेट करो। जैसे क्या होता है, एग्री है यहाँ पे, एग्री के साथ जो है ना टू, दो तरह की प्रेपोजिशन लगती है, तो ये जो है ना वर्ड के साथ प्रेपोजिशन, इनको अच्छे से याद रख लीजिए। तो यहाँ जो है एग्री के साथ एक तो टू लगता है, एक विद लगता है। तो जो है टू जो है वो किसके साथ लगता है और विद किसके साथ लगता है, विद जो है व्यक्ति के साथ लगता है, टू जो है थिंग के साथ लगता है। यहाँ पे ऑल my conditions दे रखी हैं, तो ऑल my condition यानी कि यहाँ पे जो है व्यक्ति नहीं दे रखा और प्रेपोजिशन व्यक्ति वाली लगा रखी है, तो यहाँ पे जो है लगाएंगे आप क्या, टू का यूज करेंगे, ठीक है। तो बाकी ये अब जो है मैथ्स है, यहाँ इंग्लिश का जो है बाईस के अंदर यही क्वेश्चन थे। अब जो है हम चलते हैं आगे, एक इसमें तो सिर्फ बाईस का ही है पेपर, इसमें तो सिर्फ बाईस का ही है, मर्ज तो नहीं कर रखी,
छोड़।
अलग अलग निकालने,
थोड़ा एक बार कम से कम पड़ेगा।
अलग अलग निकालने पड़ेंगे। चलिए गाइस, अब जो है ये हमारा है, हाँ इसमें पंजाबी भी थी क्योंकि Chandigarh PRT के अंदर पंजाबी आती है, तो हम फिलहाल जो है इंग्लिश इंग्लिश को कर रहे हैं। अब ये आपका जो पेपर है ये उन्नीस वाला, ये जो है पंद्रह वाला है, दो हज़ार पंद्रह वाला है। हाँ दस मार्क्स की रहती है इसके अंदर। अब यहाँ पे जो ना आप देखो, पहले इसमें इंग्लिश ज़्यादा थी, ये जो है दो हज़ार पंद्रह का पेपर है, तो अब हम जो है इसको देखते हैं क्या है इसमें। चलिए, तो आपका जो है ट्वेंटी वन क्वेश्चन है यहाँ, यहाँ पे इंग्लिश है। एब्स्टीमियस, पहले देख लेते हैं क्या है ये। Mark the correct synonym of the given word, आपको जो है सिनोनियम बताना है यहाँ पे। तो आपके पास जो है ना इस पेपर के अंदर अगर हम दो हज़ार पंद्रह की बात करें तो इस पेपर के अंदर जो है ज़्यादातर चीज़ें क्या है, मतलब कि जितना करें तो इसमें लर्निंग के पोर्शन के ऊपर ज़्यादा काम किया हुआ है। लेकिन ये भी ध्यान रखना कि जो अभी आपने किया था वो जो है दो हज़ार बाईस का था, ये दो हज़ार पंद्रह का है। तो अभी पंद्रह से तेईस में आ गए हम, तो चीज़ें चेंज हुई हैं, तो पैटर्न में कैसे चेंज आया वो देखना आपको। अब जो से पहला क्वेश्चन ले लेते हैं, आपको ये सिनोनियम बताना है। सिनोनियम क्या होता है, जिसका सेम मीनिंग होता है वो बताना है। तो एब्स्टीमियस वर्ड है यहाँ पे, इसका सिनोनियम बताना है। इंटिम, इंटेम्पेरेट है, क्रूअल है, लेजी है, ओस्ट्री है। तो आपको बताना है इसमें जो है कौन सा वर्ड जो है इसका सिनोनियम है, बताइए फटाफट से।
बोलो जल्दी से। देखो यहाँ पे जो है ना इसका सिनोनियम बताना है, तो शायद ये जो है थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है क्योंकि भाई मीनिंग कई बार नहीं पता होते हैं, लेकिन ये पेपर लेके आने का सिर्फ और सिर्फ मकसद यही है कि आप जो है अपनी वोकेबलरी पे भी जो लर्निंग का पोर्शन है उसके ऊपर भी बराबर से काम कीजिए, क्योंकि चीज़ें जो है ये एब्सटेन नहीं है, एब्सटेन नहीं है ये मीनिंग, ये एब्सटेन नहीं है, एब्सटीमियस है, ये एम है, ये एब्सटेन का मीनिंग जो है जैसे प्रेज करना, दूरी बनाना वो होता है, लेकिन ये वो मीनिंग वर्ड नहीं है। इसका मीनिंग ये जो लिखा हुआ है एब्सटीमियस, ये जो है वर्ड है यहाँ पे, तो ये अलग वर्ड है, वो अलग वर्ड है। अब इसका मीनिंग देख लेते हैं मतलब क्या है। तो जैसे एब्सटीमियस है, क्रूअल है, क्रूअल का मीनिंग होता है जैसे ये है इंटिम पैरेट है, इंटिम पैरेट का मीनिंग होता है जिसके अंदर आत्म कंट्रोल की, जिसको कहते हैं ना खुद के कंट्रोल की जो है कमी होती है, मतलब अपने आप को जो है कंट्रोल नहीं कर पाता, लैक ऑफ सेल्फ कंट्रोल कह लीजिए। तो ये जो है इसका मीनिंग होता है, जिसके अंदर जो है इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो अपने आप को कंट्रोल कर ले किसी भी चीज़ से, चाहे वो खाने पीने से रिलेटेड कुछ होते हैं ना कि इतने भुखड़ होते हैं कि कुछ भी फास्ट फूड दिख जाए तो वो पगला जाते हैं, तो कैसे ऐसा ही इसका भी काम है। तो वो अपने आप को जो ना फूड से या किसी चीज़ से जो है सेल्फ कंट्रोल नहीं है उसके अंदर, सीधा सीधा ये कह सकते हो। क्रूअल का मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग निर्दयी होता है। लेजी आपको पता ही है। ओस्ट्री का मीनिंग होता है जैसे साधु संतों की जो लाइफ जीता है उसको बोलते हैं ओस्ट्री लाइफ, सुना होगा आपने। इसका मीनिंग होता है, इसका मीनिंग होता है जो साधु संतों की लाइफ को जीता उसको बोलते हैं। तो एब्सटीमियस का मीनिंग भी यही होता है, जो जो है मतलब कम अल्पाहारी जिसको कहा जाता है, जो अपने खाने पीने की चीज़ों पे कंट्रोल रखता है। तो इसका जो है मीनिंग बता दो क्या रहेगा। <laughs> क्या बताऊं सरिता। <laughs> हाँ तो आप बताइए फटाफट से। ये कह रहा है कि एब्सटीमियस का मीनिंग जैसे मैंने बताया, एब्सटीमियस का मीनिंग होता है कि जो अल्पाहारी होता है, जो कम खाता है, यानी जिसका पूरा कंट्रोल है, भाई अल्पाहारी है तो कुछ भी दिख जाए तो जो है लिमिट में खाता है वो चीज़ों को। और ओस्ट्री क्या होता है, ओस्ट्री का मीनिंग साधु संतों की लाइफ जीने वाला, तो भाई जो जो है थोड़े में गुजारा कर लेता है। तो इसका मीनिंग क्या हो गया, इसका जो है डी यानी फोर्थ जो है इसका आंसर बनेगा। आगे है कैनी है, कैनी का जो है फुलिश है, श्रूड है, रेकलेस है, एफिशिएंट है। तो यहाँ पे फुलिश का मीनिंग मूर्ख होता है, श्रूड जो है चालाक होता है, रेकलेस थोड़ा लापरवाह की सेंस में होता है, और जो है एफिशिएंट का मीनिंग जो है, अभी मैथ की क्लास लगेगी अमित, और जो है फिर सर आएंगे क्लास में, उनसे पूछ लेना, लगाएंगे, लेकिन वो टाइम क्या होगा वो मुझे नहीं पता।
तो फिलहाल फटाफट से इंग्लिश को कर लीजिए। तो एफिशिएंट का मीनिंग कुशल होता है और कैनी का मीनिंग देख लो अब क्या होगा। तो इसका मीनिंग बिल्कुल ठीक है, श्रूड होता है। श्रूड होता है जो चालाक होता है, धूर्त जिसको बोलते हैं, तो कैनी भी वही मीनिंग होता है। आगे है ब्रस्क है, ब्रस्क का जो वर्ड बताना है आपको, ये भी सिनोनियम है, पोलाइट है, वर्बोज है। पोलाइट आप सबको पता है, और जो है वर्बोज का मीनिंग क्या होता है आपको सिनोनियम बताना है। वर्बोज होता है थोड़ा जो बातूनी ज़्यादा होता है उसको बोलते हैं। कर्ट है और रेडिएंट है। रेडिएंट होता ना जो मतलब कि रेडिकल की सेंस में होता, मतलब चमकीला या कुछ तेज तर्रार कह लीजिए, रेडिएंट ये होता है। तो आपको जो है ब्रस्क का जो है मीनिंग बताना है, ब्रस्क का। और कर्ट जो है, चलिए इसका सीधा सीधा आंसर ले लेते हैं। इसका मीनिंग होता है जो कर्ट होता है, ये जो है इसका सिनोनियम बनेगा, बर्स्क लगा लो या जो है कर्ट लगा लो। इसका मीनिंग होता है जैसे रूखा, अशिष्टतापूर्ण व्यवहार करना, तो ये सब इसका मीनिंग होता है। यानी तेईस का जो है बरस का मीनिंग होता है जिसमें इल मैनर्ड लगा लीजिए, जिसको मैनर नहीं है, अनसिविलाइज्ड कह लीजिए। और कर्ट का मीनिंग भी यही होता है, तो ये होता है। हाँ, रफ हो लगा लीजिए, कर्ट का मीनिंग होता है जैसे rough, rough in the sense की जो मैनर वाइज रफ हो, जिसको बोलने का तरीका ना पता हो तो उसको बोलते हैं, ठीक है। कैंट, कैंटेंकर्स, कैंटेंकर्स का मीनिंग है जैसे ये पूछा है, इरिस्क्राइब है, स्क्राइबल, एफेबल, काइंड, इंडिफरेंट। तो इंडिफरेंट क्या होता है? काइंड तो आप सबको ही पता है क्या होता है, दयालु होता है। और एफेबल का मीनिंग भी फ्रेंडली होता है। इंडिफरेंट का मीनिंग होता है जो उदासीन जिसको कहें, जो तटस्थ जिसको कहें, कुछ भी कह लीजिए, जो किसी ना इधर पैसिव भी कह सकते हो। इंडिफरेंट का मीनिंग ये होता है कि जो ना इधर की सुने ना उधर की सुने, यानी जैसे दो लोग लड़ाई कर रहे हो ना उनको छुड़वाए ना कुछ उनके बीच में बोले, तो उसको बोलते हैं इंडिफरेंट। तो यहाँ जो है इसका कैंटेंकरस का जो है मीनिंग बताना आपको, ट्वेंटी फोर का जो है मीनिंग बताना क्या होता है। बेलीगेरेंट दिया हुआ है, बिल्कुल ठीक है। तो इसका मीनिंग होता है, कैंटेंकर्स का मीनिंग होता है गाइस जो इजीली मतलब चिड़चिड़ा जिसको कह लीजिए, जो जो है जल्दी गुस्सा हो जाता है, इजीली एंगर्ड जो है गेट एंगर्ड हो जाता है, मतलब जिसको जल्दी गुस्सा आता है। तो इरिस्क्राइबल जो है इसका ये मीनिंग है, यानी इसका जो है सिनोनियम जो है वो ए है। वेरी गुड। तो ये जो है सिनोनियम थे। तो आपको जो है वैसे तो मैंने देखो मैं बार बार बता रही हूँ, ये 2015 का पेपर है, आपने जो है 22 का भी देख लिया, 22 में ग्रामर अच्छे से दे रखी है, इसके अंदर जो है ये वोकेबलरी के ऊपर ज़्यादा फोकस किया हुआ है, तो चीज़ें धीरे धीरे ना चेंज भी हो रही हैं। लेकिन मैं ये कहूँगी पेपर क्लियर करना है तो सारी चीज़ों पे, मतलब कि ये बिल्कुल रट्टा तो नहीं, लेकिन कुछ चीज़ें आपके आसपास होनी चाहिए जिसको आप आसानी से मतलब समझ लो। अब आपको बताना है यहाँ पे एंटोनियम, नेक्स्ट है आपका एंटोनियम, ये बताना है। फेरल है, फेरल का जो है फीवर है, वाइल्ड है, टेम है, फास्ट है। तो वैसे तो थोड़ा सा देख के भी अंदाज़ा लग सकता है, तो बता सकते हो आप कि इसका जो है आपको, यानी अब बताना है आपको एंटोनियम बताना है। जैसे यहाँ फीवर है, वाइल्ड है, टेम है, फास्ट है, तो एंटोनियम बताइए इसका जो है ट्वेंटी फिफ्थ का, ट्वेंटी फिफ्थ का जो है एंटोनियम बताना है अब आपको।
देखो वाइल्ड क्या होता है, फीवर तो है ही, एक फेवर भी वर्ड होता है। तो ये जो है वाइल्ड क्या होता है, जंगली होता है। फास्ट तेज भी होता है, तेज तर्रार, ये कुछ ऐसे लगा लीजिए। तो फेरल का मीनिंग भी जो है वो जंगली ही होता है, वाइल्ड होता है। तो आपको जो है उसका उल्टा लेना। तो टेम क्या होता है, पालतू जिसको कहते हैं, अनटेम्ड कह लीजिए इसका मीनिंग। तो अनटेम्ड कह लो, फेरल कह लो, यानी कि इसका जो है सिनोनियम क्या होता है, वाइल्ड होता है। सिनोनियम होता है जंगली होता है। इसलिए फास्ट भी इसी तरह का वर्ड है, फेवर भी इसी तरह, फीवर भी जो है इसी तरह का वर्ड है, यानी थोड़ा सा तेज तर्रार जो होता है उसको बोलते हैं। और यहाँ पे टेम जो है इसका मीनिंग होता है पालतू, तो इसका मीनिंग फेरल का मीनिंग होता है जो जंगली होता है, जंगली का एंटोनियम क्या होगा, पालतू होगा। आगे है इंटरपीड है, इंटरपीड है, बोल्ड है, काइंड है, वाइल्ड है, कावर्डली है। तो अब आपको यहाँ पे बताना है इंटरपीड का जिसको मीनिंग है, तीन चार मीनिंग है एक जैसे, कोई भी देख लो समझ में आ जाएगा। वैसे आप लोगों ने आंसर दे दिया है। तो गाइस देखो बोल्ड है, बोल्ड क्या होता है, जिसको कहते हैं बड़ा बोल्ड है, साहसी है। काइंड क्या होता है, दयालु। वाइल्ड फिर वही हो गया, कावर्डली। तो इंटरपीड, इंटरपीड का मीनिंग होता है जो तेज तर्रार होता है उसको बोलते हैं, यानी जो बोल्ड होता है, बोल्ड इसका सिनोनियम है। आपको एंटोनियम बताना है तो कावर्डली जिसको डर लगता है, डरपोक होता है जो, उसको बोलते हैं। तो I think clear होगा। अब जो है हम बिल्कुल सही है। आगे है एब्स्ट्रूज है, एब्स्ट्रूज का मीनिंग जो है, जैसे आपको एंटोनियम ही बताना, क्लियर है, एब्सर्ड है, एब्सक्योर है, एस्ट्रोइक है। तो आपको बताना है, देखो यहाँ तीन एक जैसे मीनिंग है, उससे भी क्लियर हो जाता है। जहाँ तीन एक जैसे मीनिंग हो तो उसे भी आप अंदाजा लगा सकते हो। तो इसका अगर मान लो एब्स्ट्रूज का आपको मीनिंग नहीं भी पता है, अगर मान लो आपको एब्स्ट्रूज का मीनिंग नहीं भी पता है गाइस, तो तीन चार एक जैसे दिखाई दे रहे हैं, एटलीस्ट दो तो दिखाई दे ही रहे हैं। तो जैसे एब्सर्ड है, एब्सर्ड और ऑब्सक्योर, अगर ये दो जो है एक जैसे मीनिंग है तो इसका मतलब ये दोनों आंसर हो नहीं सकते। इसका मतलब ये क्या है, ये जो है इन जैसा ही मीनिंग है। एब्सर्ड का मीनिंग होता है जैसे भद्दा भी होता है, अनक्लियर भी होता है। ऑब्सक्योर का मीनिंग भी यही होता है जो आपको समझ में चीज़ नहीं आती है, ऐसी कोई चीज़ जो उलझी हुई होती है, हाँ, तो वो जो है एब्स्ट्रूस ये होता है एब्सर्ड और एब्सक्रू, एब्सक्योर, यानी कि थोड़ा सा जो हटपटा जो चीज़ होती है, भद्दी भी चीज़ कह सकते हो आप इसको। और एसोटेरिक भी जो है ये ऐसा ही वर्ड है, यानी इनका ही सिनोनियम है। तो जो है एब्स्ट्रूस का मीनिंग जो है इन जैसा ही होता है, जो चीज़ क्लियर नहीं होती। तो फिर अब इसका क्या हो गया, क्लियर हो गया। तो इसका जो आंसर है वो फर्स्ट हो जाएगा। आगे कॉन्वलेसेंस है, कॉन्वलसेंस रिकवरी है, रिलैप्स है, रिहेबिलेशन है और रिट्राई है। तो बताइए, बताइए क्या रहेगा इसका एंटोनियम। कॉन्वलेंस का मीनिंग, जैसे इनका रिकवरी आपको पता ही है क्या है, रिलैप्स है, रिहेबिलेशन, रिहेबिलेशन पुनर्स्थापित करना जिसको कहते हैं, रिट्राई जो है दोबारा से ट्राई करना। और रिलैप्स का मीनिंग होता है जैसे कोई बीमारी होती है किसी को और वो टेम्परेरी जो है ठीक हो जाए, टेम्परेरी बोल रही हूँ, थोड़ी इंप्रूवमेंट के बाद आदमी फिर से बीमार हो जाए, उसको रिलैप्स बोलते हैं। यानी कोई चीज़ जो है, कोई बीमारी थोड़े टाइम के लिए ठीक हो जाए लेकिन फिर से दोबारा से वो आदमी पीड़ित हो जाए उस बीमारी से, तो उसको रिलैप्स बोला जाता है। तो फटाफट से बताएंगे इसका जो है मीनिंग क्या है, यानी अट्ठाईस का। तो गाइस जो है कॉन्वलसेंस का मीनिंग होता है रिकवरी, यही होता है रिकवरी करना। लेकिन आपको एंटोनियम बताना है तो इसका मीनिंग होगा रिलैप्स। तो ये सभी जो है रिकवरी की सेंस है। आपको जो है बताना है जो आदमी दोबारा से बीमार हो गया है। हाँ, रिकपरेट होता है, कॉन्वेलेंस का मीनिंग होता है, मीनिंग सिनोनियम ठीक है कि रिकवरी होता है और जो है आपका रिकपरेट होता है। रिकपरेट और जो है रिकवरी का क्या होता है कि आप बीमारी से रिकवरी कर जाएं, ये मीनिंग होता है। लेकिन आपको क्या बताना है यहाँ पे, एंटोनियम बताना है। एंटोनियम यानी उल्टा, तो रिलैप्स जो है इसका मीनिंग रहेगा। रिलैप्स होता है कि किसी बीमारी का टेम्परेरी ठीक होगी दोबारा से बीमार होना, लेकिन यहाँ पे रिकवरी कर जाते हैं ये, ठीक है। आगे है अब, अब यहाँ पे जो है, अब इसके अंदर जो है प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन है, लेकिन ये जो है ना दिखाई वैसे जरूर हमें प्रेपोजिशन दे रही है, लेकिन ये कहीं ना कहीं ना फ्रेजल वर्ब है। फ्रेजल वर्ब यहाँ पे पूछी गई है, तो आप इसको देख लो क्या है। तो फ्रेजल वर्ब क्या है, ये कह रहा है we spend the time going dash our dialogue. तो यहाँ पे जो है मतलब कि फ्रेजल वर्ब क्या होती है, अगर हम ये कहें फ्रेजल वर्ब्स क्या होती हैं, तो फ्रेजल वर्ब होती है जब वर्ड के साथ जो है कोई प्रेपोजिशन आती है तो अपना कोई मीनिंग बताती है, यानी किसी जो है प्रेपोजिशन के साथ, किसी वर्ब के साथ या किसी एडजेक्टिव के साथ, किसी नाउन के साथ कोई प्रेपोजिशन आ जाती है तो फिर वो एक नया तीसरा मीनिंग बता देती है। तो यहाँ पे है गो ऑफ आएगा, गो ऑफ आएगा, गो टू आएगा, गो ओवर आएगा। तो यहाँ we spend the time going dash our dialogues, तो यहाँ जो है क्या रहेगा, ओवर। गो ओवर का मीनिंग होता है एग्जामिन करना, केयरफुली एग्जामिन करना। गाइस अगर आपको जो है ना ये फ्रेजल वर्ब याद रखने में, वैसे देखो अगर जैसे मैंने कहा ना अभी थोड़ी देर पहले, लर्निंग के पोर्शन में सबसे इजी जो चीज़ है, जैसे लर्निंग इन द सेंस जैसे वोकेबलरी है, सिनोनियम एंटोनियम आपके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, या फिर आपका जो है इडियम फ्रेजेस है, और फिर ये फ्रेजल वर्ब है। अगर इन सब में जो है सबसे इजी की बात करें तो हमारी इडियम फ्रेजेस सबसे इजी है, और डिफ़िकल्ट की बात करें तो हमारी जो है फ्रेजल वर्ब सबसे डिफ़िकल्ट है। तो मैंने ना, मैं फ्रेजल वर्ब के ऊपर जो वो बनाती हूँ, क्या बोलते हैं उसको, शॉर्ट्स, शॉर्ट्स बनाती हूँ, तो आप उन शॉर्ट्स को देख लीजिए, आपको याद हो जाए। तो मैंने गो ओवर के ऊपर बनाया हुआ है, तो गो ओवर का we spend the time going over the dialogues, तो यहाँ पे ओवर जो है, गो ओवर का मीनिंग होता है एग्जामिन केयरफुली। थोड़ा ब्लर दिख रहा है, देखो जैसा है ना गाइस ऐसा ही है। सत, अ, सत्यम, आपको ये जो है ब्लर दिख रहा है, लेकिन आप अपने जो ना पिक्चर की जो अपना फ़ोन है उसकी क्वालिटी को इंक्रीज कर लीजिए, तो शायद इस वजह से दिख रहा होगा, बाकी ऐसी किसी और की दिक्कत नहीं आ रही है। तो आप जो है
वीडियो की क्वालिटी इंक्रीज करनी है।
अपने video की जो है क्वालिटी को इंक्रीज कर लीजिए आप। तो यहाँ जो है गो ओवर है, थर्टी पे आ जाइए। He know how he could bring dash brilliant business deal. तो यहाँ पे ब्रिंग के साथ जो है जो प्रेपोजिशन लगे जिससे आपका सेंस अच्छी सी निकल जाए, तो वो बताइए ब्रिंग इन टू या जो है आज रात को बनाएंगे तन्मय इसके ऊपर कि सब्जेक्टिव की क्लास जो है कब से शुरू कर रहे हैं, बिल्कुल शुरू करेंगे। He know how he could bring dash brilliant business deals. तो यहाँ जो आपको बताना है ऑफ आएगा, फ्रॉम आएगा, ऑफ आएगा, इनटू आएगा। तो यहाँ जो है थर्टी का जो है आपको आंसर देना है। थर्टी का जो है, तो इसका जो मीनिंग है गाइस, जैसे मैंने कहा ना इनके अंदाजे नहीं होते, इनको याद ही करना पड़ता है। तो इसका जो है ब्रिंग ऑफ आएगा। ब्रिंग ऑफ का मीनिंग होता है जैसे जो किसी चीज़ को जो है आ, सामने लाना या जो है क्लियर कर देना, ये ऐसा कुछ मीनिंग होता है इसका ब्रिंग ऑफ, यानी कि जो है अचीव कर, करना है, एक्चुअल सेंस लेना है तो अचीव होता है इसका मीनिंग। तो ब्रिंग ऑफ का मीनिंग होता है अचीव करना, ये होता है। आगे है thirty one, we should not be carried dash by our praise. तो जो है कैरिड, एक ये जो है देखो अब क्या मीनिंग होगा, मतलब कि ये कह रहा है कि हमें जो है अपनी प्रेज सुन के जो है पगला नहीं जाना चाहिए, पगलाना नहीं चाहिए, ये कह रहा है। तो ये जो है इसका मीनिंग क्या रहेगा थर्टी वन का, थर्टी वन का जो आपको आंसर बताना है क्या रहेगा। कैरी इनटू है, कैरी अवे है, कैरी आउट है, कैरी फ्रॉम है। तो फटाफट से बताइए क्या रहेगा इसका मीनिंग। तो गाइस इसका जो है कैरी अवे का मीनिंग होता है जैसे मतलब कहते हैं ना दिमाग खराब हो जाना, हवा में उड़ने लग जाना, तो ये होता है कैरी अवे। कैरी आउट का मीनिंग होता है जैसे किसी चीज़ को उठा के लेके जाना, जैसे कैरी वैसे तो उठाना ही होता है, कैरी आउट एक अलग मीनिंग होता है। कैरी अवे का मीनिंग होता है जैसे अपना दिमाग खराब हो जाना, जैसे ये कह रहा है कि अपनी तारीफ से ऐसा नहीं होना चाहिए, तो अपनी तारीफ से यानी जब थोड़ी बहुत सफलता मिल जाएगी, लोग आपकी तारीफ करें किसी वजह से, तो हमें पगलाना नहीं चाहिए किस्म से, ये वो सेंस है यहाँ पे। तो इसका जो है कैरी अवे आएगा यहाँ पे। थर्टी टू है the bomb went dash in market, तो यहाँ पे अप आएगा, आउट आएगा, ऑफ आएगा, फ्रॉम आएगा। तो यहाँ एक्सप्लोड की सेंस देनी है आपको। वैसे भी बम लिखा हुआ है तो बम जो है क्या होता है, एक्सप्लोड होता है, तो आपको यहाँ पे बताना है क्या यूज करेंगे, जल्दी बोलो। तो इसका जो मीनिंग है guys, the bomb went off, went off का मीनिंग होता है, गो ऑफ का मीनिंग होता है जैसे बम वगैरह का एक्सप्लोड हो जाना, फट जाना, तो ये मीनिंग होता है। तो इसका जो है ये जो ना फ्रेजल वर्ब है। अब यहाँ पे एक बात कर लेते हैं, थर्टी थ्री पे आ जाइए। थर्टी थ्री में जो है to be all agog, to be agog, ये क्या है, ये भी ईडियम फ्रेजेस है, ईडियम फ्रेजेस पूछी गई है यहाँ पे। तो इसका भी है to be sad, to be excited, to be arrogant, to be free from errors. तो क्या इसका मीनिंग रहेगा टू बी ऑल एगोग का?
बताइए फटाफट से। To be all agog, to be sad, to be excited, to be arrogant, to be from from, to be free from errors. तो गाइस इसका जो है टू बी ऑल, जैसे मैंने कहा ना ये सिर्फ याद करने की चीज़ होती है, इनके अंदाजे नहीं लगते हैं, तो इसका भी मीनिंग है टू बी एक्साइटेड, यानी कि बहुत ज़्यादा उत्तेजना में होना, तो ये इसका मीनिंग होता है एक्साइटेड होना। एगो का मीनिंग यही होता है एंजाइटी बहुत ज़्यादा हो जाती है जिसको। तो ये जो है to cock a snow cat, तो ये बताना आपको next, to cock a snow cat ये इडियम है, तो फटाफट से बताइए। To domesticate animals, to train animals, to tame wild animal, to show one's disrespect for, तो इसका मीनिंग क्या रहेगा? टू डिसरिस्पेक्ट फॉर या जो है जो चार तीन जो भी मीनिंग है उनके फटाफट से बताएँगे। तो ये जो ना देखो इडियम फ्रेजेस हैं, इसका मीनिंग है to cock a snow snow cat, तो इसका मीनिंग है किसी के लिए डिसरिस्पेक्ट शो करना, यानी किसी की इंसल्ट करना या जो है आप किसी को जो है डिसरिस्पेक्ट दें, अपमानित करें, कुछ भी कह लीजिए। To beggar description, beggar description का मीनिंग बताना आपको। To be beyond description, to condemn someone, to support someone, to praise someone. तो थर्टी फाइव का जो है आपको आंसर देना है, बताइए फटाफट से। थर्टी फाइव का जो है क्या आंसर रहेगा? थर्टी फाइव का जो है तो टू बैगर डिस्क्रिप्शन का मीनिंग है to be beyond description. Beggar वैसे तो देखो बैगर ही होता है, लेकिन याद करने के लिए क्या है कि टू बैगर डिस्क्रिप्शन मतलब कोई डिस्क्रिप्शन दे रहा है वो कैसा होगा, बैगर जैसा दे दिया उसने, यानी कि वो जो है टू बी बियॉन्ड डिस्क्रिप्शन, यानी कि जो डिस्क्रिप्शन है उसे भी बाहर की चीज़, जो उसके अंदर की चीज़ ही ना हो, तो ऐसे कुछ भी याद कर सकते हो, लेकिन इसका जो मीनिंग है वो जो है फर्स्ट है। टू बरी द हैच, इनको मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि देखो ये लर्निंग का पोर्शन है और इस पेपर में लर्निंग के ऊपर ही जोर है। ये कह रहा है कि टू बरी द हैच, लेकिन ये भी माइंड में रखिए दो हज़ार पंद्रह का पेपर है ये। टू बरी द हैच, इसका मीनिंग है जैसे जिसको कहते हैं ना कि चल छोड़ मिट्टी डाल, ये मीनिंग होता है हिंदी में। जैसे कोई झगड़ा हो रहा हो और हम ये आर्ग्यूमेंट पे आर्ग्यूमेंट चल रहे हैं और उसका कोई सोल्यूशन नहीं निकल रहा है, तो हम क्या कहते हैं चल छोड़ मिट्टी डाल। तो बताओ आप फटाफट से क्या रहेगा इसका मीनिंग। हाँ, टू मेक पीस, तो इसमें कौन सा बनेगा देख लो, जल्दी बोलो। मैंने हिंदी में बता दिया है तो इसका इंग्लिश में जो है आपको क्या निकालना है वो बताओ, क्या रहेगा इसका। ठीक है जी, टू सीज फाइटिंग, तो मतलब कि जो लड़ाई झगड़े को कम कर देना या बंद कर देना, सीज फायरिंग सुना होगा आपने, वही है ये। सीज फायर होता है जैसे वो गोली वगैरह जो है चलाते चलाते उसकी, लेकिन यहाँ पे सीज फाइटिंग है यानी लड़ाई झगड़े को कम कर बंद कर देना, ये है।
अब यहाँ पे जैसे मैंने कहा ना कि इस पेपर में <laughs> जिस स्टूडेंट ने जो ना लर्निंग का याद नहीं किया होगा उसकी तो बैंड बजी होगी यहाँ, क्योंकि ये सारा जो ना लर्निंग के पोर्शन पे चल रहा है ये पूरा का पूरा। तो यहाँ पे करेक्ट मीनिंग बताना है। कॉन्डोन, कॉन्डोनेशन जो है, कॉन्डोनेशन है ये वर्ड, कॉन्डोनेशन का मीनिंग बताना है, तो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है यहाँ। कॉन्डोनेशन का मीनिंग बताना है, to refers to the act of overlooking और फॉरगिविंग एन ऑफेंस और transgression, refers to the act of blaming others for one's failure, refers to the act of criticizing others, refers to the act of helping the poor. तो फटाफट से बताएंगे, आपको जो है 37 का आंसर देना है। हाँ बिल्कुल है। अच्छा देखो क्या होता है कि ये तो एग्जामिनर की मर्जी होती है सरिता, कि कभी वो जो है लर्निंग के पोर्शन पे फोकस कर लेता, तभी तो चीज़ें डिफिकल्ट बन जाती है। भाई आपको लग रहा है कि हाँ पीछे ग्रामर ग्रामर पूछिए तो ग्रामर ग्रामर कर लेते बच्चे। कई बार लगता है कि भाई सारी लर्निंग है तो लर्निंग के ऊपर चले जाते हैं, तो हमें ना पूरा एक बैलेंस बना के चलना पड़ता है। तो बिल्कुल ठीक है, इसका जो है फर्स्ट है इसका आंसर। चलो आगे है जेरेंटोलॉजी, तो ये भी जो है आपका जेरेंटोलॉजी तो वैसे भी क्लियर होगा। जेरेंट का मीनिंग होता है ओल्ड एज और लॉजी का मीनिंग अध्ययन होता है, तो आप जोड़ लो कौन सा है। हाँ पेपर अच्छा है ये कह सकते हो बिल्कुल। तो बताइए जेरेंटोलॉजी का मैंने कहा जेरेंट का मीनिंग होता है ओल्ड एज से रिलेटेड होता है, लॉजी जो है स्टडी होता है, तो आप इसका मीनिंग निकाल दो आप कहाँ पे है। तो इसका जो है मीनिंग बिल्कुल सही है, इसका जो है बी है, refers to the scientific study of old age. आगे है ग्राफोलॉजिस्ट, ग्राफ क्या होता है, राइटिंग होती है, लॉजी जो है स्टडी होती है। अब निकालो कौन सा बनेगा इसका आंसर, जल्दी बताइए। 39 का जो है आपको बताना है, ग्राफ जो है क्या, बिल्कुल ठीक है। To some, refers to someone who analysis character from hand, hand writing, तो ये जो है ग्राफोलॉजिस्ट से आपको याद हो गया होगा। सीमेंटिक्स है, सीमेंटिक्स, सीमेंट का सीमेंटिक्स जो वर्ड है ये, इसका मीनिंग होता है अर्थ, अर्थ से रिलेटेड होता है। तो यानी अर्थ यानी कि मीनिंग, जिसको मीनिंग कहते हैं, जैसे वो होता है ना मीनिंग, अर्थ वो वाला अर्थ मत समझ लेना, मीनिंग जिसको हिंदी में अर्थ बोलते हैं, मतलब जिसको कहा जाता है। तो भाई इसमें देख लो कौन सा वो, अब निकालना फटाफट से क्या होता है इसका मीनिंग, कौन सा बनेगा इसमें। सीमेंटिस्ट, सीमेंटिक का मीनिंग होता है मीनिंग, और जो उसकी स्टडी करता है उसको जो है सीमेंटिस्ट बोला जाता है। तो यहाँ पे कौन है बताओ, वो बिल्कुल सही है। तो वो इज अ लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट, यानी जो, जो आपकी भाषा है उसके अर्थ वगैरह की जो स्टडी करता है उस साइंटिस्ट को बोलते हैं, ठीक है। आगे है, ये तो फिर हमारे क्वेश्चन नहीं है,
ये कंबाइन वाले पीडीएफ डाल दीजिए।
अब तो मैंने निकाल लिया,
अच्छा अच्छा अच्छा।
अब तो निकाल लिया।
हाँ जी, अब ये जो है ये पेपर जो है थोड़ा सा इसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, I think थक गए होंगे आप लोग, लेकिन जो है इसमें क्वेश्चन ज़्यादा नहीं है। क्वेश्चन ज़्यादा वैसे बता दूं ये 2019 का पेपर है। अब पहले हमने बिल्कुल स्टार्टिंग में किया वो 2022 का था, ये 2000 जो है इससे बीच में जो अभी किया वो जो है 2015 का था, ये 2019 का है। लेकिन इसमें क्वेश्चन ज़्यादा नहीं है गाइस। क्यों है? क्योंकि इसमें ना 5 ही क्वेश्चन है। 5 क्वेश्चन इसलिए है, जो मैंने लिया वो 5 ही हैं। अब जो है ये टोटल इसमें 10 ही क्वेश्चन पूछे गए थे। एक जो है कॉम्प्रीहेंशन है, एक जो पूछा गया है वो कॉम्प्रीहेंशन है, उसमें से 5 क्वेश्चन है। तो मैंने कॉम्प्रीहेंशन को यहाँ इंक्लूड नहीं किया क्योंकि वो टाइम वेस्ट ज़्यादा हो जाता उससे। तो हमने जो है सिर्फ ग्रामर से रिलेटेड या लर्निंग के पोर्शन से रिलेटेड लिया बस। तो इसलिए जो है आपको ज़्यादा क्वेश्चन नहीं अटेम्प्ट करने हैं यहाँ। चलो जी, तो अब बताइए he dash is fault and was dash, तो आपको, अ, जो है 56 का आंसर देना है। ठीक है जी, तो इसका मीनिंग है ही कन्फेस्ड, ठीक है, डी है इसका आंसर, बिल्कुल सही है। Prabha's dash in athletics yielded rich dash as she got a scholarship, तो आपको बताना है 57 का, 57 का जो आंसर देना है। 57 का जो है गाइस, चलिए 57 का जो है वो बी रहेगा। एक्सीलेंट डिविडेंड्स का मतलब होता है उसको बढ़ा देना, रिच डिविडेंड्स का मतलब होता है कि आप उसको जो है आपको डबल ट्रिपल करके कोई चीज़ मिलती है, वो है ये। तो ये जो है वो इसलिए जो है आ, उसको क्योंकि स्कॉलरशिप मिली है तो ये जो है इसका सी आंसर रहेगा। आगे है, अब यहाँ आ जाइए 58 का produce the correct sentence from the following part of a sentence. तो आपको जो है यहाँ बताना है कि इसमें जो <clears throat> कौन सा आंसर रहेगा। 58 का बताना है सेंटेंस अरेंजमेंट, सेंटेंस अरेंजमेंट बतानी है 58 की। तो ये कह रहा है राम हु स्टडीड, देखो यहाँ पे राम हु स्टडीड, अब यहाँ पे आर वाला सेंटेंस तो हो नहीं सकता, हमें जो है वैसे भी स्टार्टिंग से लेना क्योंकि इसमें नाउन है तो नाउन से स्टार्टिंग लेंगे, पी वाला होगा। अब पी वाले दो हैं तो ये दोनों तो काट दो। अब यहाँ पे पी के बाद क्यू है, वहाँ पे पी के बाद आर है, तो क्यू और आर को चेक कर लीजिए। Ram who studied in same school and, अब ये कह रहा है कि राम हु स्टडीड, are में क्या है, आर में तो है, आ, Ram who studied paid the fee of his friend. तो देखो ये भी वर्ब है और अगर हम आर लेते हैं तो ये भी वर्ब है, यानी यहाँ पे भी स्टडीड, यहाँ पे पेड है, तो ये जो सीक्वेंस बनी नहीं रही है, यानी ये वाला जो ऑप्शन नहीं हो सकता। तो आपका आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, ए वाला जो है आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं अब अब यहाँ पे जो है एक सेंटेंस है, वो क्या है देखो इसको, ये कह रहा है choose the alternative is can improve following sentence. इसमें जो है वो पोर्शन निकालना है जो इम्प्रूव करना हो। हाँ बिल्कुल ठीक है, जो जिसको हम इम्प्रूव कर सकते हैं वो कौन सा है। तो ये कह रहा था teacher asked the intruder who was he and why was he occupy his chair. तो यहाँ पे जो है आपको बताना है इसमें से कौन सा जो पोर्शन है, कौन सा जो पोर्शन है वो उसको जिसमें एरर है या उसको हम ठीक कर सकते हैं, इसको सेंटेंस इंप्रूवमेंट बोलते हैं। ये जो सेंटेंस है ये सारा ही बोल्ड कर रखा है, फिर इसके पार्ट बना रखे हैं, आपको ये बताना है। तो यहाँ पे जो है कौन से पोर्शन में जो है मतलब गलती है, जो इम्प्रूव्ड है, जिसको हम इम्प्रूव करेंगे, ये बोल रहा है। बताइए इसमें जो है किसमें इम्प्रूवमेंट है। जैसे यहाँ पे मेनली क्या है, who was he was, ये ज़्यादा है मिस्टेक में, तो यहाँ पे इन दोनों में से कोई एक बताना है। फिर ये कह रहा है did he return home, तो या ये होगा यहाँ पे, तो यानी इस पूरे सेंटेंस को हम कैसे चेंज करेंगे। देखो गाइस चलिए इसको सोल्व करते हैं। देखो ये क्या है यहाँ पे, teacher ask the intruder, intruder होता है जिसको कोई बाहर का आ जाए उसको बोलेंगे। वैसे तो आक्रमणकारी होता है, लेकिन ये आक्रमणकारी के बाद का मतलब या नहीं है, आक्रमणकारी यानी इन the sense की जो आउटर होता है उसके लिए यूज किया है। Teacher ask the intruder who was, देखो ये सेंटेंस ना कोई इंटेरोगेटिव नहीं है, ये सेंटेंस इंटेरोगेटिव शेप में ही नहीं है, ये जो है फुल स्टॉप लगा हुआ है यानी सिंपल सेंटेंस है। तो ये जो है हेल्पिंग वर्ब यहाँ होनी चाहिए और इसकी भी हेल्पिंग वर्ब यहाँ होनी चाहिए, यानी सब्जेक्ट के बाहर, बाद होनी चाहिए, तो इसलिए इन्वर्जन नहीं होगा। बिल्कुल ठीक कहा सोनिया ने भी कहा और जो है सरिता भी ऐसा ही बोल रही हैं। तो इसके अंदर जो है ये वोज यहाँ आ जाएगा, क्योंकि ये शेप कब निकलती है, हेल्पिंग वर्ब जो है बाहर तब निकलती है जब सेंटेंस इंटेरोगेटिव हो। तो यहाँ तो कोई इंटेरोगेटिव भी नहीं है, तो फिर हम इसका इन्वर्जन क्यों कर रहे हैं, तो इन्वर्जन नहीं होगा यहाँ। तो ये हमारा जो आंसर रहेगा वो जो है ए रहेगा। तो इसका जो आंसर रहेगा, जैसे यहाँ पे देखो बी के अंदर क्या है, इसका इन्वर्जन यहाँ छोड़ दिया, लेकिन इसमें कोई इन्वर्जन नहीं है, ये सिंपल सेंटेंस बना दिया, तो ये इसका जो आंसर रहेगा वो ए रहेगा। हाँ बिल्कुल ठीक है। आगे है, ये बहुत सिंपल सा है, वन हु हेट्स मैनकाइंड, जो मतलब मानव जाति से नफरत करता हो तो उसको क्या कहते हैं, तो फटाफट से बताएंगे उसको क्या कहते हैं भाई। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। देखो फिलंथ्रोपिस्ट लिखा, फिल का मीनिंग ही जैसे, जैसे यहाँ पे एंथ्रोप एक वर्ड आया हुआ है, अगर इसको इतना काट दो तो ये एंथ्रोप है, इसमें से भी एक इतना वर्ड निकाल दो तो ये एंथ्रोपिस्ट लिखा हुआ है, यानी एंथ्रोप है। एंथ्रोप का मीनिंग होता है मानव जाति, ह्यूमन बीइंग होता है इसका मीनिंग, यानी इसमें जो है ह्यूमन बीइंग है दोनों के अंदर, जिसको हम मैनकाइंड भी कह सकते हैं, ह्यूमन बीइंग है, लवर और हेटर तो चलो अलग चीज़ है, लेकिन यहाँ पे जो है ह्यूमन बीइंग है, यानी जो मैनकाइंड है इसका मीनिंग ये है, एंथ्रोप है, यहाँ एंथ्रोपिस्ट लिखा हुआ है। लेकिन फील का मीनिंग होता है वेलफेयर, यानी जो कल्याण में काम करता है, लव भी कह सकते हो आप। और मिस, मिस लिखा हुआ है, मिजो कई बार लिखा होता है, तो इसका मीनिंग होता है हेट। तो आपसे ये क्या पूछा है, वन हु हेट्स मैनकाइंड, तो इसका जो आंसर रहेगा वो जो है ए रहेगा। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो ये जो है हमारा पेपर कंप्लीट हुआ गाइस। कोई भी कैसा भी कोई क्वेश्चन कोई डाउट हो तो बता सकते हो। बिल्कुल मोनिका ठीक है, फील का मीनिंग लव होता है, वेलफेयर होता है। एक्चुअल में लव से भी ज़्यादा जो मीनिंग होता है, फिलंथेरेपिस्ट का मीनिंग होता है परोपकारी, यानी जो दूसरों पे परोपकार करता है, जो दूसरों के लिए कल्याण के लिए काम करता है, तो ये मीनिंग होता है। तो गाइस ये थी आज की हमारी क्लास, मज़ा आ गया। चलिए मज़ा ही आना चाहिए, आप लोगों को मज़ा आता है तभी। Thank you Monika, thank you Mukesh, Sonia, thank you guys. चलो जी, तो मिलते हैं फिर रात को। <laughs> जैसे मैं कल कह रही थी साढ़े ग्यारह बजे, तो मिलते हैं रात को साढ़े आठ बजे। तब तक के लिए thank you and keep watching. और अब जो है सर की क्लास होगी किस टाइम,
पंद्रह मिनट।
तो सर जो है अपनी क्लास लेंगे दस पंद्रह मिनट के अंदर। तब तक के लिए सर की क्लास में जाइए। लेकिन मुझे पता है ये जो मेरे वाले स्टूडेंट हैं ये सर की मैथ की क्लास में नहीं जाते हैं। देखो ये अपने आप ही कुछ हुआ हुआ है, जो हमारे स्टूडेंट हैं, जो मेरी क्लास के स्टूडेंट हैं वो सर की क्लास में नहीं जाते, जो सर वाले स्टूडेंट हैं वो मेरी क्लास में नहीं आते। <clears throat> बहुत सारे हैं, लेकिन कुछ एक स्टूडेंट हैं जो उधर भी जाते हैं इधर भी जाते हैं। चलो जी, तो मिलते हैं फिर रात को साढ़े आठ बजे। <laughs>